हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों आज की जो क्लास है आपकी Haryana GK से संबंधित है और केवल आज की वीडियो में जो आपकी इम्पोर्टेंट जो भी आपकी तिथि हैं उनसे संबंधित सारे क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, एक भी क्वेश्चन उनसे अलग नहीं है। तो आज की वीडियो में लगभग तीस इकतीस क्वेश्चन है और सारे के सारे क्वेश्चन वही हैं जो एग्जाम में रिपीट होते हैं, लगभग पूछे जाते हैं, या फिर कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो एग्जाम में आगे बन सकते हैं। तो इस सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है और दोस्तों अगर आपको रियल में वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। जो नए साथी हैं चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों थोड़ा सा समय देंगे, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करेंगे इस वीडियो में। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हरियाणा के ढप नृत्य को पहली बार कब गणतंत्र दिवस समारोह में प्रस्तुत किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा कब किया गया है उन्नीस सौ उनहत्तर। तो ए बिल्कुल इसका राइट रहेगा। ढप आ जाए या फिर आपका ढोल नृत्य आ जाए तो आपको ध्यान रखना है, तो यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर में इसको शामिल किया गया है। हरियाणा सिनेमा की पहली फिल्म धरती कब प्रकाशित हुई? तो हरियाणा सिनेमा की जो पहली फिल्म है वो धरती है, कब प्रकाशित हुई? उन्नीस सौ अड़सठ। कब हुई है? उन्नीस सौ अड़सठ में। और हर फूल जाट जुलानी उन्नीस सौ सत्तर रहेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये एग्जाम में बार बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन, तो बी बिल्कुल इसका राइट है। और दोस्तों अगर आप अच्छे लेवल की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे एक हज़ार क्वेश्चन भी ज्वाइन कर सकते हैं, यानी कि Haryana GK से संबंधित एक भी आसान क्वेश्चन नहीं है। इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है और यहाँ से आपको एक हज़ार क्वेश्चन मिल जाएंगे और साथ में दो हज़ार इक्कीस की करंट अफेयर आपको फ्री मिलेगी और एग्रीकल्चर और एनिमल के भी प्रैक्टिस सेट है, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। केवल आपको उनासी रुपये पे करना है। और अगर आपको ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी के नोट्स भी चाहिए तो ये भी और वो भी टोटल आप निन्यानवे रुपये पे कर सकते हैं। तो ये नंबर आपके सामने, यहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं और हम किसी को फोर्स नहीं कर रहे हैं, जिस भाई की इच्छा है वो ज्वाइन करें, वरना यहीं से भी आप पढ़ सकते हैं। तो हरियाणा का प्रसिद्ध मसानी बांध का निर्माण कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा उन्नीस सौ नवासी में हुआ है। और मसानी बांध कहाँ पर है? तो ये आपका साहिबी नदी पर है। कौन सी नदी पर है? साहिबी नदी पर है। और ये आपकी कहाँ पर है? रेवाड़ी में है। तो आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट बन जाएगा यानी कि सी बिल्कुल सही आंसर है। ज्योतिष समाचार पत्र का प्रकाशन रेवाड़ी से कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा ज्योतिष समाचार पत्र का प्रकाशन रेवाड़ी से कब हुआ? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ है। और पहली शोध पत्रिका कौन सी? पहली शोध पत्रिका हरियाणा की उन्नीस सौ छियासठ में निकाली गई, ये भी रेवाड़ी से निकाली गई है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट बनेगा सी बिल्कुल सही आंसर है। पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? तो इसका जो राइट बनेगा पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय की जो स्थापना है पहली बार अगर हम देखें तो उन्नीस सौ उन्नीस में हुई है। और भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पंद्रह रहेगा और लाहौर उच्च न्यायालय के नाम से इसको पहले जानते थे। तो इसका जो राइट है यानी कि उन्नीस सौ उन्नीस रहेगा।
और इसी के साथ में यानी कि हिंदी की पहली पाठशाला भी खुली थी हरियाणा में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट बनेगा यानी कि सी बिल्कुल सही है। और हिंदी की पाठशाला 1919 नहीं 1914, यानी कि हिंदी की जो पहली शाखा है वो 1914 यानी कि झज्जर में स्थापित की गई। और 1919 में पहला एक यानी कि एक हम कह सकते हैं कचहरी वो आपकी झज्जर में स्थापित की गई 1919 में ही, और हाई कोर्ट भी 1919। तो इसका जो राइट है यानी कि सी बिल्कुल सही आंसर है। अंग्रेजों के द्वारा मुरलीधर को केसर ए हिंद की उपाधि कब प्रदान की गई? तो ये लाला मुरलीधर है, इनका संबंध कहाँ से है? इनका जन्म पलवल में हुआ और इनकी कर्म भूमि अंबाला थी। और इन्होंने एक खैर संदेश पत्रिका भी निकाली जिसका जिक्र हम बार बार करते हैं, कई बार हमने वो क्वेश्चन आपको कंप्लीट करवाए। कब निकाली थी? वो यानी कि अठारह सौ नवासी में निकाली थी भाई, ठीक है। जबकि मुरलीधर को केसर हिंद की उपाधि कब दी गई? 1904 में दी गई। कब दी गई? 1904। तो डी बिल्कुल इसका राइट है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बार बार रिपीट होता है और आगे भी बन सकता है। हरियाणा शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 23 सितंबर को मनाया जाता है। और वैसे शहीदी देश की अगर हम बात करें तो 23 मार्च रहेगा और शहीद दिवस 30 जनवरी रहेगा। तो इन तीनों में डिफरेंस है भाई। पर्यटक दिवस यानी कि हरियाणा का 1 सितंबर रहेगा, तो इसका जो राइट है यानी कि सी बिल्कुल सही आंसर है। महेंद्रगढ़ की स्थापना कब की गई? तो इसका जो राइट बनेगा महेंद्रगढ़ की स्थापना 1861 में हुई है। कब हुई है? 1861, यानी कि डी बिल्कुल इसका राइट है। अब ये क्वेश्चन भी देखते हैं क्योंकि ये एग्जाम में बार बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन, तो देख लेते हैं साथ के साथ। हरियाणा का प्रथम सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल में कब स्थापित किया गया? देखो पहला सैनिक स्कूल कुंजपुरा करनाल में 1961 रहेगा। दूसरा सैनिक स्कूल ये आपका 29 अगस्त 2008 रेवाड़ी रहेगा। तीसरा आपका मातनहेल यानी कि 2016 झज्जर रहेगा। और इसकी जो नींव है 2016 वाले की किसने रखी थी? यानी कि आपके जो पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के द्वारा रखी गई है, जो कि झज्जर में, और जबकि चौथा आपका प्रस्तावित है पंचकुला में। तो इसका जो राइट बनेगा यानी कि 1961 बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। गेहूं अनुसंधान केंद्र की स्थापना हरियाणा में कब हुई, या गेहूं या जौ के नाम से आ जाए तो इसकी स्थापना कब हुई है? तो इसकी स्थापना 1978 में हुई है। कब हुई है? 1978 में हुई है। और गेहूं यानी कि जो अनाज बैंक है, कौन सा अनाज बैंक जो पहला कहां पर स्थापित किया गया? पानीपत में। कहां पर किया गया? पानीपत में। तो इसका जो राइट बनेगा सी बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा लोकसभा की 10 सीटों का निर्धारण कब किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा 1971 परिसर के तहत, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। लोहारू का विद्रोह कब हुआ? बहुत सारे विद्रोह हुए थे, यानी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद यानी कि विद्रोह स्टार्ट हो गए थे यहाँ पर, तो आपको ध्यान रखना है। तो ये जो लोहारू का विद्रोह अगर हम देखें तो इसका जो विद्रोह है कब हुआ था? यानी कि 1830 में हुआ भाई। कब हुआ? 1830 में हुआ। तो ये आपको ध्यान रखना है। लोहारू आपका कहाँ पर है? तो ये आपका भिवानी रहेगा, तो यानी कि डी बिल्कुल इसका राइट बन जाएगा।
अभी मैं इस क्वेश्चन के बारे में आपको जानकारी दे रहा था, जब पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट वाला क्वेश्चन हम कर रहे थे, वो बाई मिस्टेक गलती से मैंने 1919 बोल दिया, जबकि उसका जो राइट आंसर वो नहीं था, यानी कि वैसे तो वो 1919 में ही बना है पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट। बाकी मैं इस क्वेश्चन की बात कर रहा था, इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो हिंदी की पहली पाठशाला ये 1914 में स्थापित की गई, कहाँ पर ये आपकी झज्जर में। बाकी वो क्वेश्चन मैंने आपको साथ के साथ बताया, वो ठीक क्वेश्चन है, जबकि इसका जो राइट बनेगा बी बिल्कुल सही आंसर है। विंटेज कार रैली का आयोजन पहली बार कब किया गया? तो विंटेज कार रैली का पहली बार 1964 में किया गया और 1964 में ही शेख तैयब का जो मकबरा है जो कि कैथल में, उसे संरक्षित घोषित किया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना, विंटेज कार रैली गुरुग्राम से निकाली गई 1964 में और ये पुरानी कारों से संबंधित है, जो कार आपकी 10 साल से ज़्यादा पुरानी है उनसे संबंधित है और ये अरावली पहाड़ी क्षेत्र से निकाली जाती है फरवरी मार्च महीने में और सबसे पहले स्टेटस ग्रुप के द्वारा इसका आयोजन करवाया गया। तो इसका जो राइट बनेगा यानी कि डी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। संदेश पत्रिका का प्रकाशन पंडित नेकीराम शर्मा के द्वारा कब किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा भिवानी से 1930 बन जाएगा, यानी कि सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। शेख चिल्ली के मकबरे को कब संरक्षित घोषित किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा शेख चिल्ली का मकबरा यानी कि उन्नीस सौ अट्ठावन में से संरक्षित घोषित कर दिया गया। और ये आपका कहाँ पर है? थानेसर। कहाँ पर है? थानेसर आपका कहाँ पर है? कुरुक्षेत्र में। और ये जो शेख चिल्ली हैं ये शाहजहाँ के धार्मिक गुरु थे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। रानिया का विद्रोह कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा 1818 ईस्वी में हुआ है। कब हुआ? 1818 ईस्वी में हुआ है रानिया का विद्रोह। रानिया का प्राचीन नाम राजबपुर है और रानिया आपका कहाँ पर है? सिरसा में है। कहाँ पर है? सिरसा में है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट बनेगा डी बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर सोच समझ कर देना, इसमें थोड़ी सी चेंजिंग की गई है। वैसे तो ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट होता है, छछरौली का विद्रोह कब हुआ, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन है छछरौली की बगावत कब शुरू हुई। विद्रोह की अगर हम बात करें तो 1818 में हुआ था जोध सिंह के द्वारा यानी कि किया गया था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जबकि यहाँ पर क्वेश्चन है छछरौली की बगावत कब हुई, तो ये 1809 में हुई है। कब हुई है? 1809 में हुई है। और छछरौली का संबंध कलसिया राजा से भी है। पूछ लेता है छछरौली का दूसरा नाम क्या है? कलसिया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और कई बार छछरौली और कलसिया नहीं मिलेगा, आपको क्या मिलेगा? रानी की खिड़की भी आपको मिल सकता है। छछरौली आपका कहां पर है? यमुनानगर में। तो इसका जो राइट बनेगा डी बिल्कुल सही आंसर है। अर्णोराज चौहान द्वारा हरियाणा पर आक्रमण कब किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा कब किया गया? तो ग्यारह सौ उनतालीस में, यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। महमूद गजनवी का प्रथम आक्रमण कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा 1009 ईस्वी में। कब की बात है? 1009 ईस्वी की बात है। तो महमूद गजनवी का प्रथम आक्रमण रहेगा, तो बी बिल्कुल इसका राइट बन जाएगा। और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है और आगे भी बन सकता है। नागभट्ट व प्रतिहारों के द्वारा हरियाणा पर अधिकार किस ईस्वी में किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा 805 ईस्वी की बात है भाई, ठीक है ना। तो ये अधिकार किया गया नागभट्ट या प्रतिहारों के द्वारा, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर बनेगा। और दोस्तों ये क्वेश्चन भी एक अच्छा क्वेश्चन हम कह सकते हैं, हरियाणा का पंजाब में कब विलय हुआ? तो इसका जो राइट बन जाएगा अठारह सौ अट्ठावन की बात है। कब की बात है? अठारह सौ अट्ठावन। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर है।
ये क्वेश्चन भी एक अच्छा है, यूनियनिस्ट पार्टी का गठन सर छोटूराम के द्वारा कब किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा 1923 की बात है। और जमींदार लीग की स्थापना किसकी? जमींदार लीग की स्थापना 1924 रहेगी, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट है यानी कि डी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। लाला लाजपत राय हिसार से लाहौर कब गए? तो इसका जो राइट बनेगा हिसार से लाहौर कब गए हैं? तो अठारह सौ बानवे, तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। सच्चर फॉर्मूला कब लागू किया गया? तो इसका जो राइट बनेगा ये अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास रहेगा, यानी कि बी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। नादिर शाह का आक्रमण करनाल पर कब हुआ? तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन। तो नादिर शाह का आक्रमण करनाल पर कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा सत्रह सौ उनतालीस की बात है। कब की बात है? सत्रह सौ उनतालीस, तो इसका जो ए बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। ये क्वेश्चन भी देख लेते हैं साथ के साथ, राजा मोहन सिंह मंडार का बाबर के खिलाफ विद्रोह कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा 1530 में। कब हुआ? 1530 में, तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। नारनौल के सतनामियों का विद्रोह कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा, आज की क्लास में मैं आपको बताना चाहता हूं जितनी भी मैंने ये तिथि आपके लिए लेकर आए हैं हम इस वीडियो में, जितने भी सारे क्वेश्चन हैं यानी कि सन से संबंधित हैं, तो सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि ये जितने भी सारे क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आए हैं, या तो एग्जाम में पूछे गए बहुत सारे क्वेश्चन या फिर आगे बन सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। तो इस क्लास को एक दो बार देखें, अच्छे से देखें, और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि यहाँ से आपको जरूर बेनिफिट होगा आने वाले एग्जाम के लिए। तो नारनौल के सतनामियों का विद्रोह कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा सोलह सौ बहत्तर, यानी कि सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। बंदा बहादुर की मृत्यु कब हुई? तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बन सकता है। तो इसका जो राइट बनेगा 1715 की बात है। कब की बात है? 1715, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। झज्जर में पहली बार सनातन धर्म की सभा का गठन कब हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा अठारह सौ छियासी। कब की बात है? अठारह सौ छियासी, ठीक है, तो इसकी स्थापना हुई है, तो आपको ध्यान रखना है। तो यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और दोस्तों ये आखिरी क्वेश्चन है इस क्लास का, और मुझे उम्मीद है अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे तो आप इसे अभी लाइक कर सकते हैं और शेयर भी कर देना, और जो नए साथी है चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब करें। तो हरियाणा में बलवन का राज्य कब स्थापित हुआ? तो इसका जो राइट बनेगा, तो बलवन का यानी कि अधिकार कब से कब तक था? तो इसका जो राइट बनेगा बारह सौ छियासठ से बारह सौ सतासी, तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही, और आगे भी आपके लिए क्लास हम लेकर आते रहेंगे। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।